तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अपना पोको X3 device है जिसमें मैंने hyper os को इंस्टॉल किया है। वैसे इस पर आपको डेडिकेटेड वीडियो मिल जाएगी कि कैसे आप पोको X3 में hyper os को इंस्टॉल कर पाएंगे। तो आप वीडियो को चेकआउट कर सकते हो, ऊपर आई बटन पे लिंक मिल जाएगा, फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। और राइट साइड में आप देख सकते हैं Redmi Note 9 Pro Max है, इसमें miui 14 installed है। तो दोनों का अपन कंपेरिजन करेंगे। दोनों डिवाइस के सेटिंग्स को मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ और यहाँ पे माई डिवाइस पे चलेंगे अपन दोनों के। तो आप देख सकते हैं इसमें xiaomi का HyperOS version 1.0.1.0 installed है इसमें, और इसमें miui 14.0.2 global version stable version इसमें इंस्टॉल्ड है। दोनों के एंड्रॉइड वर्जन की बात करेंगे अपन, miui 14 में आपको एंड्रॉइड वर्जन 12 मिल जाएगा और hyper os में आपको एंड्रॉइड वर्जन 14 मिल जाएगा। चलेंगे यहाँ पे स्टोरेज पे, तो यहाँ पे hyper os में आप देख सकते हैं सिस्टम 15.42 GB occupy कर रहा है और miui 14 में सिस्टम 12.44 GB occupy कर रहा है। तो यहाँ पे स्टोरेज में भी आपको डिफरेंस देखने को मिल जाता है। जो hyper os का वर्जन है इसमें ज़्यादा स्टोरेज ऑक्यूपाई कर रहा है सिस्टम, miui 14 में कुछ कम स्टोरेज ऑक्यूपाई कर रहा। और बात करेंगे यहाँ पे ऐप एनिमेशन की, तो यहाँ पे एनिमेशन आपको बहुत स्मूथ मिल जाएंगे, ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही डिवाइस में आप एनिमेशन देख सकते हैं, बहुत अच्छे एनिमेशन आपको मिलेंगे, कोई भी यहाँ पे मेजर डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि hyper os के एनिमेशन मेरे को थोड़े से स्मूथ लगे, स्लाइटली स्मूथ लगे। और hyper os के वर्जन में आपको आइकॉन्स देख सकते हैं, यहाँ पे थ्री डी टाइप के आइकॉन्स आपको देखने को मिलेंगे। miui 14 में आपको ऐसे आइकॉन्स देखने को नहीं मिलेंगे। मैंने यहाँ पे कोई से भी आइकॉन को इंस्टॉल नहीं कर रखा है, बाय डिफॉल्ट आपको कुछ ऐसे आइकॉन्स देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप क्लॉक देख सकते हैं, यहाँ पे miui 14 में आपको सिर्फ क्लॉक और साइड में आपको यहाँ पे वेदर देखने को मिल जाएगा, लेकिन इसमें आपको क्लॉक प्लस डेट दोनों ही आपको बिग साइज में देखने को मिल जाएंगे। बहुत अच्छे से विजिबल है कि आज 9 तारीख है और जनवरी का महीना है। miui 14 में उतना खास आपको देखने को नहीं मिलेगा, छोटा टेक्स्ट आपको देखने को मिल जाएगा 9 जनवरी। तो ये चेंज मेरे को hyper os का बहुत अच्छा लगा। और बात करेंगे यहाँ पे कंट्रोल सेंटर की, तो यहाँ पे hyper os में आपको कुछ इस तरीके का कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाएगा। मैंने यहाँ पे hyper os के मॉड वर्जन को इंस्टॉल कर रखा है, तो यहाँ पे मॉनेट भी इनेबल है, लेकिन आपको बाय डिफॉल्ट hyper os में कोई भी मॉनेट देखने को नहीं मिलेगा। तो कुछ ऐसा आपको कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाएगा। और miui 14 में पहले का देखते कुछ ऐसा कंट्रोल सेंटर आपको मिलता। miui 14 में आपको सेटिंग्स एंड एडिट का आइकॉन साइड बाय साइड देखने को मिलता है, लेकिन इस पर वैसा नहीं है। hyper os में आपको एडिट का आइकॉन एट the bottom देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको सेटिंग्स का आइकॉन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अलग से टॉगल आपको देखने को मिलता है सेटिंग का, इस वाले टॉगल पे टैप करने से सेटिंग्स पे आ जाते हैं आप। तो ये चेंज आपको देखने को मिलेगा hyper os में। तो यहाँ पे अपन लॉन्चर की कुछ सेटिंग्स की बात करेंगे, इसमें आपको आइकॉन साइज देखने को नहीं मिलेगा। hyper os में यह ऑप्शन रिमूव कर दिया गया है, आपको दूसरे सेक्शन पे ये देखने को मिलेगा। होम स्क्रीन के सेटिंग्स में आप यहाँ पे आइकॉन साइज को एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ पे वो ऑप्शन रहता, बाकी आपको सारे ऑप्शन सिमिलर देखने को मिल जाएंगे। एनिमेशन स्पीड वही रहेगी, रिलैक्स्ड, बैलेंस्ड, फास्ट। और यहाँ पे बात करेंगे अपन विजेट्स की, तो इसमें आपको बहुत से नए विजेट्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन miui 14 में आपको वही पुराने विजेट्स देखने को मिलते हैं। इसमें आप अच्छे अच्छे विजेट्स अप्लाई कर पाएंगे। hyper os में आपको बहुत से नए विजेट्स मिलते हैं। करंटली मैंने यहाँ पे चाइनीज़ वर्जन को इंस्टॉल किया है, तो मेरे को यहाँ पे चाइनीज़ के विजेट्स देखने को मिल रहे हैं। और आप नोटिस कर रहे होंगे कि आपको hyper os में सुपर फोल्डर का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता। देख सकते हैं आप अपने ऐप्स को इजीली एक्सेस कर सकते हैं इस वाले आइकॉन पे टैप करने से। फोल्डर के अंदर जो फोल्डर है वो ओपन हो जाता। लेकिन आपको miui 14 में आपको कोई भी ऐसा ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। hyper os में आपको सिर्फ सुपर फोल्डर का सपोर्ट देखने को मिलेगा, सुपर आइकॉन्स का यहाँ पे सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। और डायलर की बात करेंगे तो इसमें आपको एम आई यू आई का ही डायलर देखने को मिल जाता। अब जो फोन्स में बाय डिफॉल्ट गूगल का डायलर है तो उनको गूगल का ही डायलर देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि डायलर को miui dialer से रिप्लेस कर दिया जाएगा। बाय डिफॉल्ट आपके पास अगर गूगल डायलर है तो आप hyper os में अपडेट करेंगे तो आपको गूगल का ही डायलर देखने को मिलेगा। डायलर यहाँ पे चेंज नहीं होने वाला है अगर आपके पास गूगल का डायलर है तो। यहाँ पे देख सकते हैं Redmi Note 9 Pro Max में यहाँ पे miui का डायलर है। अगर मैं इसको hyper os में अपडेट करूंगा तो इसमें miui का डायलर ही अपडेट होएगा। यहाँ पे अपन बैटरी पे चलेंगे तो आपको यहाँ पे इंटरफेस चेंज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं करंट मोड का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। Performance mode, balanced, battery saver, ultra battery saver mode पे आप यहाँ पे इसको सेट कर पाएंगे। miui 14 में आपको सिर्फ bat-, save battery, balanced, performance ये तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। और यूआई में भी आपको देख सकते हैं चेंजेस देखने को मिलेंगे। वैसे ही आप अगर यहाँ पे बैटरी प्रोटेक्शन पे टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे टेम्परेचर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, नंबर ऑफ चार्जेस टुडे, मतलब आप एक दिन में कितना चार्ज करें डिवाइस को वो भी डेटा यहाँ पे रिकॉर्ड होएगा। बैटरी हेल्थ आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सेलेंट लिखा हुआ है। चार्जिंग ऑटो डिस्कनेक्ट का यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये बैटरी सेवर और अल्ट्रा बैटरी सेवर मोड पे काम नहीं करेगा। अगर आप फोन को यूज़ कर रहे हैं, जैसे ही बैटरी लिमिट यहाँ पे एक्सटेंड हो जाती है तो ये ऑटोमेटिक चार्जिंग को रोक देता। बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, मेरे को बहुत अच्छा लगा, लेकिन आपको miui में ऐसा कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। जाहिर है आपको hyper os में बहुत से नए फीचर्स मिलते हैं। एडिशनल फीचर्स पे टैप करेंगे अपन तो यहाँ पे स्पीड अप चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसको बाय डिफॉल्ट ये डिसेबल रहेगा, इसको आप इनेबल कर लेना। बूस्ट चार्जिंग स्पीड का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, इसको भी इनेबल कर लीजिए। और रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन है। बहुत से नए नए ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। बैटरी इंडिकेटर का ऑप्शन है। परसेंटेज ग्राफिकल टॉप बार पे इसको आप सेट कर पाएंगे। मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी का जो आइकॉन है चेंज हो चुका है और टॉप बार पे अपन इसको सेट करके देखेंगे तो आपको देख सकते हैं कुछ ऐसा बैटरी का आइकॉन देखने को मिल जाता। वैसे ही आपको miui में ऐसा कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ यहाँ पे डेटा रिकॉर्ड होएगा कि ये ऐप इतना बैटरी कंजर्व कर रहा और एडिशनल आपको कोई भी यहाँ पे फीचर देखने को नहीं मिलेगा। बस इतने सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, कोई भी एडिशनल फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे। अपन चलेंगे यहाँ पे वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन पे, तो इसमें आपको बहुत से नए वॉलपेपर्स देखने को मिल जाएंगे। hyper os के बहुत से नए नए वॉलपेपर्स आपको इंस्टॉल मिल जाएंगे। miui में आपको वही miui 14 के वॉलपेपर्स इंस्टॉल मिल जाएंगे। मेरे को ये वाला वॉलपेपर बहुत अच्छा लगा, मैंने इसको करंटली यही वॉलपेपर को मैं यूज़ कर रहा हूँ। और साइड बार की अपन यहाँ पे बात करेंगे तो दोनों में आपको सेम साइड बार देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है, मैं आपको बताता हूँ। अगर यहाँ पे आप कोई भी ऐप फ्लोटिंग विंडो में ओपन करेंगे और इसको आप अगर रिसाइज करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे बहुत स्मूथली रिसाइज होगा hyper os में। वैसे मैं यहाँ पे इसको miui पे एडजस्ट करूंगा तो उतना ज़्यादा स्मूथ मेरे को ये नहीं लग रहा। hyper os में आपको बहुत स्मूथ देखने को मिल जाएगा ये। और एक चेंज की यहाँ पे मैं बात करना चाहूँगा, लॉकस्क्रीन में आपको बहुत से नए कस्टमाइजेशन मिलते हैं। मेरे hyper os में ये ऑप्शन नहीं है, पता नहीं क्या इशू है, लेकिन आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा hyper os में। अब इसको कस्टमाइज कर सकते हैं, इसके फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, आपको डेप्थ इफेक्ट देखने को मिल जाता क्लॉक पे। तो लॉकस्क्रीन के बहुत से कस्टमाइजेशन आपको hyper hyperos में इंस्टॉल मिल जाएंगे। miui 14 में आपको कोई भी लॉक स्क्रीन के कस्टमाइजेशन नहीं मिलेंगे। यहाँ पे नॉर्मल सी क्लॉक रहती है और आप यहाँ पे इसको कैमरा पे या फिर कराउजल पे इसको सेट कर पाएंगे। मैं यहाँ पे चलूंगा गैलरी पे, यहाँ पे मैं कोई भी इमेज को ओपन कर लूंगा। तो आप नोटिस कर रहे होंगे जैसा मैं यहाँ पे मोर वाले ऑप्शन पे टैप करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। वैसे ही मैं अगर यहाँ पे miui 14 पे मोर वाले ऑप्शन पे टैप करूंगा तो देख सकते हैं पूरी स्क्रीन कंज्यूम कर ले रहा। इसमें आप देख सकते हैं सिर्फ इतना बॉक्स आपको देखने को मिलेगा। आपकी यहाँ पे पूरी स्क्रीन कंज्यूम नहीं हो रही, सिर्फ थोड़ा सा पार्ट आपका कंज्यूम हो रहा। पीछे का पार्ट देख सकते हैं विजिबल है, लेकिन miui में पीछे का पार्ट विजिबल ही नहीं है। तो ये भी एक चेंज आपको देखने को मिल जाता। और बात करेंगे अपन इधर गेम टर्बो की, तो दोनों ही डिवाइस में मैं यहाँ पे गेम टर्बो को ओपन करने वाला हूँ। तो गेम टर्बो में आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। सेम जैसा आपको miui 14 में गेम टर्बो था वैसे आपको hyperos में सेम वही गेम टर्बो देखने को मिल जाता। तो बस इतने से चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। कुछ क्वेरीज है तो कमेंट सेक्शन में बताना, और अगर आपको कुछ पूछना है तो मेरे को आप Instagram पे मैसेज कर सकते हैं, मैं वहाँ पे सबको रिप्लाई करते रहता हूँ और मैं एक्टिव रहता हूँ Instagram पे। पहले फॉलो कर लेना फिर मैसेज करना, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई दूंगा। तो यार वीडियो को एंजॉय करें तो यार सब्सक्राइब तो बनता, लाइक कर दो वीडियो को। तो चलो फिर अपन एंड करेंगे वीडियो को। See you in the next video, till then good bye, take care.